तो आज ही क्लास में हम डिसकस करेंगे ESI Deputy Director exams के लिए Accounting के MCQ questions और अगर आप prepare कर रहे हैं ESI Deputy Director exam के लिए तो जल्दी से जाएए अनुजिंडल.in पे अनुजिंडल पे जाके Buy Courses पे क्लिक किर जिए Buy Courses पे जाके ESI के exam पे क्लिक किजिए और ESI exam में जल्दी से enroll कर लिजिए जहां पे आपको Video Lectures के साथ साथ PDF Notes और Practice Questions भी अविलेबल कराए जाएंगे तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपने Questions तो पहला Question है आज का और Questions स्टार्ट करने से पहले हमें क्या करना है Question का Answer अपने Mind में या फिर एक Notebook में लिख लेना है ताकि हमें पता चल सके कि कितने Questions हमें आते हैं और कितने नहीं आते और किस Point of View से हम सोच पा रहे हैं चलो स्टार्ट करें तो पहला Question है CHN Company Private Limited Purchased Furniture for its Furniture and Furnishing Business from GIA for Cash Which of the following accounts will be Debited बहुत ही Simple Question from हमारा Journal Entries में से तो क्या कह रहा है जो CHN Account Private Limited है उसने Purchase करा है क्या Purchase करा है फurniture Purchase किया है अगर Normal Business होता है तो हम इसकी Entry क्या करते हैं Furniture Account Debit to Cash Account Credit क्योई Cash में Purchase किया है लेकिन यहां पे क्या बात बोली गई है कि जो उनका Business है CHN Company Private Limited का Main Business क्या है उनका Business ही यह है कि Furniture खरीदना और बेचना जब उनका Main Business ही Furniture खरीदना और बेचना है तो उस Case में हम क्या करते हैं अपना Purchase Account Debit करते हैं क्या Entry होती है हमारी Purchase Account Debited to Cash Account Credited यह एंट्री होती है क्यों भई यह एंट्री होती है याद हो तो अगर हम कोई और बिजनस कर रहे होते हैं लेट्स पोस्स शर्ट्स वगरा के बिजनस कर रहे हैं Sale Purchase का तो उधर हम यह नहीं लिखते हैं Shirts Account Debited वह हम लिखते हैं Purchase Account Debited क्योंकि यह Company का Main Business रहता है जो Company का Main Business रहता है वो हमारा क्या कहलाता है परचेस उसको हम कैसे रिकॉर्ड करते हैं ऐसा Purchase वहीं अगर CHN का Main Business Furniture वाला नहीं होता तो हम इसे Asset Create करते हैं और Furniture Account को Debit करते हैं अब Purchase Account में लिक को रिकॉर्ड करेंगे ताकि हम देख सके कि हमने साल में कितनी Purchases करीं और जब बेचेंगे फurniture तो Sale Account को Credit करेंगे ताकि हम देख सके कि साल में कितना Sale किया इसे हमें ऐसा Fixed Asset नहीं लेना बलकि Business में Stock की तरह लेना है ठीक है तो Correct Option क्या हो जाएगा Option No.A Purchase Account ठीक है चलें Next Question पे तो Next Question है Question No.2 क्या कर रहा है A Contra Entry recorded in a firm's book affects which of the two Accounts तो Contra Entry कितने Accounts दो-दो Accounts को Effect करती है वो कौन-कौन से हैं तो Contra Entry होता क्या है मान लीजिए मेरा Business है उस Business में मैंने Bank में एक लाग रुपे जमा कराया हुए वन लाग रुपे जिपॉज़ेड़ है मेरा Bank Account में अब हर बार तो यह होता है जब भी हम कहीं जाते हैं तो Bank के पैसे के साथ हमें कुछ Cash भी रखना परता है अपनी जेबो में जो Business क्या करेगा अपने Business अकाउंट वाले जो Bank Account है उससे विड्रॉव करेगा और अपने पास Cash रखेगा उसमें क्या हो रहा है हमारा जो Cash है Bank से Cash in Hand में ट्रांसफर हो रहा है Amount तो उतनी रह रही है ना जो हमारे Current Passage और Cash and Cash in Hand से वह तो सेम ही रह रहा है बस हो क्या है एक एंट्री पास करते थे मानली जी और यहां पर एक एंट्री पास करते हैं मतब एक ही एंट्री हमारी दोनों अकाउंट को अफेक्ट कर रही है ठीक है Cash Account के Debit और Credit दोनों साइड एक साथ एंट्री में तो कौन से दो अकाउंट इंवाल्व हो जाते हैं एक तो हमारा Cash Account और एक हमारा Bank Account तो उस Correct Option क्या हो जाएगा Cash and Payers Account नहीं, Bank and Owners Account नहीं, Owners and Payers Account नहीं, Drawing and Capital Account नहीं, Bank and Cash Account तो Option Number E हमारा Correct answer हो जाएगा Bank and Cash Account ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेशन पर, तो नेक्स्ट क्वेशन है हमारा Question Number 3 Which of the following statements is false, या तरफ मैं इसको दियान से देखना, True or False, False with respect to Cash Discount Cash Discount से Related कौन से Statements False हैं, तो अगर Cash Discount क्या होता है, देखो, Discount हमारे दो Categories में Divide होते हैं कौन-कौन से Discount होते हैं, एक होता है हमारा Cash Discount, एक होता है हमारा Trade Discount Cash Discount और Trade Discount में फरक्या होता है, मान लेजे मैंने Business किया, मैं Businessman हूँ और मेरे पास माल खरीदने के लिए कोई आया, Goods खरीदने के लिए कोई आया Trade Discount वो Discount होता है, जो मैं उसे दूँगा कि अगर तुम Huge quantity में मेरे से समान खरीदते हो, मेरे से Bulk में समान खरीदते हो तो मैं तुम्हें इस्तिनी Costs लेस कर दूँआ, मान लेजे मैं कोई आइटम बेच रहा हूँ, 100 रुपीज की Shirt बेच रहा हूँ मैं बोलता हूँ, अगर आप मेरे से 1000 piece of Shirt लेते हैं, तो मैं आपको 95 की Shirt दूँगा वो मेरा जो Discount होगा है, वो क्या कहलाता है मेरा Trade Discount कि अगर आप हमारे से Huge quantity में material खरीदते हैं, तो जो उस पे Discount मिलता है Buyer को, वो होता है Trade Discount Cash Discount क्या होता है, कि मान लिजिए जब Trader आया, उसने Credit पर समान लिया, या Cash Payment करने के लिए जो हम Discount देते हैं, वो होता है हमारा Cash Discount एक Example ले लो, मान लिए जिए वोई Shirt मैंने Credit पर जी थी 1000 Shirts, अब मैंने उनसे 10000000 रूपीज लेने है, let's suppose मेरे DateC की पर तीन महीने बाद आप मैंको 10000000 रूपीज चुका होगे लेकिन मैं क्या कहता हूँ, कि अगर आप मुझे 10000000 रूपीज अभी चुकाते हो, या मान लो एक महीने बाद चुकाते हो, तो आप 10000000 की वज़े में को 95000 दे देना तो वो जो Discount दिया, Cash Payment करने पर जो Discount मिलता है, उसे हम कहते है, Cash Discount समझाया, Payment करने पर, Cash की Payment करने में जब Sales होती है, जो Discount दिया जाता है, वो हमारा क्यलाता है Cash Discount और Huge Quantity में, या Trade करने में हमारे साथ जो करते हो, कि हमने आज साथ बड़ा बिजनस की आपने, उससे related जो Discount दिया जाता है, वो कहलाता है हमारा Trade Discount तो अब देख लेते हैं, कौन-कौन सी Statements हमारी सही है, Cash Discount के लिए, और कौन-कौन सी गलाता Trade Discount के लिए Cash Discount is offered in order to encourage prompt payment, बिल्कु ठीक बात, कि जो हमारा Buyer है, वो हमें जल्दी से जल्दी Cash Payment कर दे, उसके लिए हमारा क्या दिया जाता है, Cash Discount सर, अब Cash Payment है, उसना समान कर दे, Cash Payment क्यों करते हैं, देखो, अगर वो जल्दी Cash Payment करेगा, तो हमें उसका Bad Debt होने का Problem से थोड़ी छुटकार रट लेगी, कि हाँ Problem Future में हमें टेंशन कम रहेगी, फिर साथ-साथ हम उस Cash को Utilize कर जा ले सकते हैं, बिजनस में, तो इसलिए Cash Discount दिया जाता है, कि जो हमारा भायर है, वो जल्दी से जल्दी Payment करा जा है, फिर ये Statement तो बिल्कुल ठीक हो गई, Cash Discount से Related, Next Statement क्या है, Next Statement है, Cash Discount is not recorded in the books of accounts, ये बिल्कुल गल्स Statement है, क्यों हमारा Trade Discount record नहीं होता, हमारा Cash Discount बिल्कुल record होता है, बिजनस में, जब हमा पेमेंट करी जाती है, ठीक है, तो ये Statement गलत है, Cash Discount is simply deducted in invoice without any separate entry, ये गलत है, ये भी हमारा Trade Discount में होता है, देखो जब Trade Discount होता है, माल लेजिए, 100 रुपीज का material बेचना था, मैंने उसे Trade Discount में 98 रुपीज का बेचा, तो अब इस 2 रुपीज का डिसकाउंट हो हम अपन एट रुपीज की गरी, ये सिरफ बिल में दिखाया जाता है, Cash Discount ये Trade Discount होता है, Trade Discount हमारा Record नहीं होता, Cash Discount अब दिया जाता है, जब Cash Payment हो, माल लेजिए ये आज हम से material ले गए, और एक महीने बाद आ रहे हैं, कि भाई मैंने तिरको तीन महीने बाद पैसे देने थे, आ आप लोगे, तो हमें discount दे तो चल जाएगा, जहां चा सुनना दुबारा, माल लेजिए मैंने एक material बेचा 1 lakh रुपीज का, परसन ने में को December में payment करनी थी, 1 lakh रुपीज का material बेचा, परसन ने में को December में payment करनी थी, माल लेजिए वो मेरे पास October में आ गया, कि मेरे पास अभ और इसे मैं record करूँआ, कि हाँ मैंने उसको 95,000 में settle किया है, ठीक है, तो ये record होती है हमारी transaction, और ना कि invoice में जाती है, तो ये third point भी गलत हो गया, fourth point किया है, cash discount is discarded along with the entry of payment, तो ये point हमारा correct हो गया, तो कौन-कौन से false है, 2 और 3, तो correct option हो जाएगा, option number D, option number D हमारा correct answer हो ठीक है, चले next question पर, तो next question है, हमारा question number fourth, if a journal entry has been made with a wrong amount, which of the following errors will take place while preparing the trial balance, तो जब trial balance create कर रहे हैं, तो उसमें अगर हमने गलत entry, wrong amount से entry pass कर दी है, तो उससे related error कौन सा होता है, तो जब हमने errors पढ़े थे, तो errors को हम चार parts में classify करते हैं, कौन-कौन से error, error of omission, error of commission, फिर हमारा error of principle, फिर साथ-साथ, compensating error, यही बात करी थी हमने, error of omission क्या होता है, जब accountant, कोई entry record करना भूल जाता है, उसको हम क्या कहते है, error of omission, ठीक है, error of commission क्या होता है, जब कोई amount गलत लिख दी जाए, या फिर, जब हम ledger से trial balance में transfer हो रहे हैं, लिखर से उठाके amount trial balance में transfer कर रहे हैं, तब कोई error हो जाए, तो वो हमारा क्या होता है, error of commission, error of principle क्या होता है, जब कोई principle follow ना किया जाए, मान लिजिए, किसी को current asset लेना था, उसको expense treat कर दिया, तो वो होता है हमारा error of principle, compensating errors क्या होते हैं, से compensating errors होते हैं, मतलब दो गलतिया होई, दोनों से compensate होगे, मान लिजिए, मैंने एक account में, अमित को debit करना था, 1000 रूपीज से, और मैंने सिर्फ debit कर दिया 100 रूपीज से, वहीं अगले में क्या गरा, 1000 से करना था, वहीं पर हमने कम से कर दिया, मतलब हुआ क्या, compensating errors क्या होते हैं, कि एक error दूसरे error को छुपा देता है, example देखो, let's suppose मैंने अमित को debit करना था, 1000 रूपीज से, गलती से मैंने कर दिया 100 रूपीज से, ठीक है, वहीं एक entry में में मिरको किसी और को debit करना था, महां मैंने अमित को debit कर दिया 900 से, अब इससे क्या हुआ जो अमित account था, दो error के कारण बिल्कूल ठीक हो गया, पहली गलती क्या होई था, 1000 से होना था, दूसरी गलती क्या होई थी, नहीं होना था, बल्कि हो गया, तो उससे क्या होई 1000 से debit हो गया, यह होता है compensating error कि भाई एक, दो गलती होने के कारण गलती अपने आप कट गई, वो होते हैं हमरे compensating error, तो यहाँ पर क्या है, जो हमारी गलती हुई है, जर्नल एंट्री पास करते वक्त wrong amount डाल दी गई है, तो वो हमारा error कौन सा हो जाता है, error of commission, तो correct answer क्या हो जाएगा, option number D, error of commission, छीक है, चले next question पे, तो next question है, हमारा question number 5, for charging depreciation, on which of the following assets, depletion method is adopted, तो कोन से वले में सबसे simplest question है हमारा यह, कहां पे हम depletion method का इस्तेमाल करते हैं, तो को depreciation के हमारे पार तीन चीज़ ज़ए, जब फिक्स asset की value reduce करने होती है, तब हम क्या लगाते है, depreciation, जब intangible asset की करने होती है, तो amortization, और depletion कम लगाते हैं, जब हमारे natural resources का वो होता है, जब हमें value को reduce करना होता है, तो तब हम क्या लगाते है, depletion method, natural resources, जैसे माल लेजी अगर मेरी गोल्ड की माई वह है अब जैसे जैसे मैं उस निकालता रहूंगा मैं उसकी जो वैल्यू है उसे रिडियूस करता जाँगा तो उसे कहते हैं डिपलीशन मेथड़ कि जैसा जैसे सोना एक्स्ट्राक्ट होता जाएगा उस उस ख़दान में से वैस वेस्टिंग एसेट्स भी गोल जाता है लाइक माइन्स एंड क्वारेस ठीक है प्लांट एंड में हमारे डिप्रिशेशन लगता है इंवेंटरी और गुडविल्स वेगरा में इंटेंजिबल एसेट्स है तो अमॉर्टाइजेशन लगता है ठीक है चलें आगे तो नेक्स्ट कोशन है कोशन नमबर सिक्स अ कंपनी है करेंट एसेट्स ऑफ रूपीज फोर लाग एंड करेंट लाइबिलिटीज ऑफ रूपीज वन लाग आफ्टर वर्ट्स इस परचेस गुड्स फॉर रूपीज फिफ्टी थाउजन टॉन क्रेडिट केल्कुलेट दी करेंट रेश्ची आफटर दी परचेस बहुत सिम्फल रेश्ची निकालनी है करेंट रेश्ची क्या होता है करेंट एसेटस gua Richardson में पहले करेंट एसेटस कितने थे वर लाग रूपीज गया अब उनक रूपीज की ए ब्बुन ने बोला है परचैस करे गए गूट्स 50,000 के जब परचैस फ़ूँञे दो चीजीं होंगी क्या होंगी एक तो क्रेट परचैस करे हैं एक क्रेडीट परचैस करे हैं हमारा क्रेट आधे भी 50,000 रुपीज से बड़ा होगा total amount गया हो गई 4,50,000 और 1,50,000 तो ये ratio आ गया 3 ratio 1 तो correct answer क्या हो जागा option number A 3 ratio 1 बच्चे का गलती कर देते हैं वो current liabilities को increase कर देते हैं लेकिन उनके mind में चल रहा हुथा purchase account डवेट तो current asset को नहीं कर दे तो हमें ध्यान रखना है कि stock भी तो बढ़ेगा जब purchase को transfer करेंगे stock में तो purchase जो हमारा stock है वो increase होगा ठीक है यह हो गया 6th question चले next question पर next question है question number 7 consider the below expenses purchase price, import duties, other taxes, abnormal waste amount of waste material, administrative overhead, fixed and variable production overhead selling cost which of the above is or are not included not included in cost of inventory इन समय से cost of inventory में included कौन-कौन से नहीं होते है तो जब हम accounting standard number 2 परते हैं तो उसमें cost of inventory में कितनी चीज़े include होती है तीन चीज़े कौन-कौन सी एक तो हमारा आता है cost of purchase फिर हमारा आता है cost of conversion फिर तीसरी cost क्या होती है other cost accounting standard हमने यही पढ़ा था कि cost of inventory में हमने तीन चीज़े include करनी है cost of purchase, cost of conversion और other cost cost of purchase में हमारी कौन-कौन सी cost आ जाती है एक तो purchase cost फिर हमारे taxes फिर हमारे फ्राइट इनवर्ड और यह सारे परचेस cost taxes फ्राइट इनवर्ड और लेस कर जाते हैं अगर कोई discount मिला हुए इस परफिर इसके बाद हमारे जो allocation और प्रड़क्शन और प्रड़क्शन और फिक्स और वेरेबल दोनों और अदर कौन सी आ जाती जो कस्टमाइज प्रड़क्ट बनते हैं उससे रिलेटिड जो कौस्ट आ रही है यह हमारी इंक्लीड होती है इंक्लीड होती है में अडिस्य क्ट कॉस्ट आर इंक्लीड नहीं होते ध्यान रखना प्रड़क्शन और इंक्लीड नहीं उते हैंtwyu cinema अणिस्टेटिस्ट अद्वर्य HP aligned इंक्लीड होते fix and variable production overhead include होते हैं selling cost नहीं include होती तो कौन-कौन से नहीं होते हैं 3, 4 and 6 3, 4 and 6 तो correct option हो जाएगा option number E 3, 4 and 6 या दो हमने accounting standard according हमने गाम किया उन्होंने cost of inventory को 3 parts में भाइड जिया cost of purchase, cost of conversion और other cost cost of purchase में purchase cost, taxes, freight inward less कर देना trade discount cost of conversion में direct labor फिर उसके साथ-साथ production overhead कौन-कौन से fix or variable other cost में अगर हमने कोई customized product बनाया है यह design बनाया है customized उससे related जो cost आई वो include होती है ठीक है चले next question पे तो next question है question number 8 as per accounting standard number 10 accounting standard number 10 कों सा है? PPE वाला plant, property and equipment वाला an enterprise should choose either dash model or the dash model as its accounting policy and apply that policy to entire class of PPE property, plant and equipment तो हमारे पास recording के दो methods होते हैं कौन-कौन से दो methods होते हैं? एक तो होता है cost model adopt कर लो या फिर revaluation model adopt कर लो cost model और revaluation model में फरक क्या होता है cost model में क्या होगा business record करेगा अपनी साई assets PPE किस पे cost पे और हर साल उस पे depreciation less करता रहेगा revaluation model में क्या होता है वो हर साल कुछ 10 साल या 5 मैं लब 3 से 5 साल बात क्या करेगा अपने assets को revalue करेगा और साथ साथ less करेगा depreciation वगरा तो ये दो option होते हैं business के बात वो revaluation model भी adopt कर सकता है cost model भी adopt कर सकता है revaluation में अगर कोई asset की value बहुत फ्रिक्वेंट इंज होती है तो उसे हर साल revaluation करना होता है ठीक है तो correct answer क्या हो जाएगा इसका cost model and revaluation model तो option number C cost and revaluation ठीक है चले next question पे next question क्या है a company cannot issue fully paid bonus shares to its shareholders out of बहुत ही simple question हमारा किस से related है companies act से related companies act में 2013 में जो section 63 है हमारा वो हमें बताता है कि जो हमारे bonus shares है वो कैसे issue होचकते हैं मतलब कहा कहा से issue होचकते हैं वो तीन चीज़े define करता है क्या चीज़ या तो अपने free reserves में से कर सकते हैं company free reserves में से या फिर security premium reserve में से या फिर capital redemption reserve में से इन तीनों में से ही सिर्फ company अपने bonus shares issue कर सकती है और कहीं से company अपने bonus shares issue नहीं कर सकते हैं तो अपने free reserves में से कर सकती है revaluation reserve में से नहीं कर सकती security premium में से कर सकती हैं capital में से कर सकती हैं तो हमसे पूछा क्या गया था cannot issue तो cannot issue क्या हो जागा हमारा option number B री वैल्येशन रिजर्व तो करेक्ट था गया है कि कम्पनी अपने री वैल्येशन रिजर्व में से अपने बॉनर स्टेश इशू नहीं कर सकती चले last question पे और last question आपको answer देना होता है comment box पे हर बार की तरह आपको क्या करना है 10th question का answer comment box पे mention करना है क्या question है which of the below following transaction is not classified as investment activity तो cash flow में से हमारा ये question है इन में से कौन सी activity इन पांचों में से हमारी investment activity नहीं है ठीक है ये answer आप मुझे comment box पे देंगे ठीक है आज की class के लिए इतना ही बाई बाई टेक कियर see you soon